हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे लौकी और चना दाल की mix sabji। लौकी बहुत सारों को पसंद नहीं आती है, लेकिन हमें मिक्स करके बनाएंगे chana dal aur Lauki तो बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा। आइए हम बना लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए दो टमाटर लिए हैं, हरा धनिया, दो प्याज, लहसुन और अदरक को हमने कूट कर ले लिया है, हरी मिर्च, लौकी। चना दाल को हमने धो के दो घंटे पहले भिगो दिया था। हींग, धनिया पाउडर, नमक, जीरा, राई, सौंफ लिए हमने, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। एक कुकर ले लिया है हमने, इसमें लौकी डालेंगे। लौकी हमारे खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और सेहत के लिए भी अच्छी होती है। इसमें नमक डालेंगे आधा चम्मच। आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करना, लौकी की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है। दाल और लौकी की मिक्स करके बनाएंगे तो। हल्दी पाउडर थोड़ा सा, एक गिलास से थोड़ा सा कम पानी डाल देंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि लौकी में भी पानी होता है। इसे मिक्स कर देते हैं, ढक्कन बंद कर देंगे। चार सीटी आने तक पकाना है। गैस को ऑन कर देते हैं, कुकर को चढ़ा देते हैं। चार सीटी आने देना है। तब तक हम अपना मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए हमें हल्दी पाउडर लिया है थोड़ा सा, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, नमक। नमक हमने पहले ही दाल में डाल दिया था तो ज़्यादा नहीं डालेंगे, स्वादानुसार ही डालेंगे। इसमें थोड़ा पानी डाल के पेस्ट बना लेंगे। मसालों को घोल के डालेंगे तो हमारे मसाले जलेंगे नहीं और कलर अच्छा आएगा सब्जी में। थोड़ा पानी और डाल लेते हैं, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा मिक्स हो गया है। कुकर की चार सीटी लग गई है। गैस को साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए।
तब तक हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमें एक कढ़ाई ली है, इसमें हमने तेल डाल दिया है। आप चाहे तो घी में भी बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है घी में भी। अभी मैं तेल में बना रही हूँ। तेल हमारा गर्म हो रहा है। तेल हमारा गर्म हो गया है। राई, सौंफ, जीरा डाल देंगे। लहसुन कटी हुई ये भी डाल देंगे। लहसुन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है यहाँ डालने पे। हरी मिर्च कटी हुई, करी पत्ते, आपके पास करी पत्ते नहीं हो तो तेज पत्ते डाल सकते हो। थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अच्छी तरह पकने देना है। इसमें प्याज डाल देंगे। गैस को थोड़ा कम कर देंगे। धीमी आंच पर ही मसाला भूनेंगे। प्याज को अच्छी तरह पका लेना है, जब तक कलर चेंज ना हो जाए तब तक। प्याज हमारा अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें ये पेस्ट रेडी किया था अदरक का और लहसुन का, ये भी डाल देंगे। हरी मिर्च भी डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लहसुन को भी अच्छी तरह से पका लिया है। अब हम ये पेस्ट डाल देंगे जो हमने रेडी किया था। इसमें थोड़ा पानी डाल लेंगे। पानी डाल के ये भी डाल लेंगे अंदर और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाले को अच्छी तरह से भुनना है। साइडों में तब तक ऑयल ना छोड़ते तब तक भुनना है। कोई भी सब्जी में टेस्ट हमेशा मसालों से ही आता है। मसाले कच्चे रह जाए तो टेस्ट नहीं आता है, इसलिए मसालों को अच्छी तरह भुनना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी अच्छी तरह से गला लेना है। गैस को थोड़ा सा तेज़ कर देंगे और टमाटर गलने के लिए छोड़ देंगे।
टमाटर हमारे गल रहे हैं, तब तक हम दाल चेक कर लेते हैं। दाल हमारी उबल के रेडी हो गई है। कितनी अच्छी उबल के रेडी हो गई है। इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। दाल को हम डाल देंगे अंदर और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे। दाल हमारी बहुत गाढ़ी है अभी। दाल हमारी बहुत गाढ़ी है, थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि ये पकने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी। आधी चम्मच हमने गरम मसाला लिया है, ये भी ऐड कर देंगे। अच्छी तरह मिला लेंगे। पाँच दस मिनट के लिए ढक्कन बंद करके पकाएंगे। दाल हमारे पक के तैयार हो गई है। हरा धनिया डाल देते हैं। हरा धनिया का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आपके पास अगर हरा धनिया ना हो तो पान मेथी डाल सकते हो। पान मेथी का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सब्जी बन के हमारी तैयार हो गई है। गैस को ऑफ कर देते हैं, सर्व कर लेते हैं। सब्जी हमारी बन गई है। chana dal aur Lauki ki sabji हमारी तैयार हो गई है। आप सबको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। आप भी ज़रूर ट्राई करना। अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लेना। हमारी रेसिपी पसंद आई है तो like and share ज़रूर करना।